हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? स्टडी अड्डा के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज जो है हम फन विथ वोकैब का पार्ट थ्री देखेंगे, ठीक है। इसमें हमने वो क्वेश्चन लिया है दो जो एसएससी के एग्जाम में 2015 में आए हुए थे, 2015 और 14 में, ठीक है। तो सारे पूछे हुए क्वेश्चन है, कुछ भी अलग से नहीं है, ठीक है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब बटन के जस्ट बगल में आपको एक बेल मिलेगी, उस बेल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे इन फ्यूचर जो भी वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए, पहला वर्ड है ऑकुलेट। ऑकुलेट मीन्स क्या होता है? रोक लेना। रोक लेना मतलब बाधा बन जाना किसी चीज में, किसी प्रगति में बाधा बन जाना, या कोई कहीं जा रहा है तो उसके बीच में आ जाना, तो अकुलेट मीन्स रोक लेना। तो इसको ब्रेक करते हैं। ब्रेक करेंगे तो क्या हो गया ये अकल लोड। अकल लोड, अकल लोड मतलब अकल पर ज्यादा लोड डालोगे तो आपकी प्रगति रुक जाएगी। अकल लोड, अकल पर ज्यादा लोड डालोगे तो आपकी प्रकृति प्रगति रुक जाएगी। तो अकल लोड मीन्स रोक देना। To close up और ब्लॉक अप मतलब किसी चीज को ब्लॉक कर देना या किसी चीज की प्रगति रुक जाना। इसका सिनोनिम्स क्या होगा? ब्लॉक, प्रिवेंट, ऑब्स्ट्रक्ट। क्या सिनोनिम क्या होगा? ब्लॉक, प्रिवेंट और ऑब्स्ट्रक्ट। एंटोनिम होगा सपोर्ट, सपोर्ट करना किसी को या अनब्लॉक करना। सपोर्ट करना मीन्स जैसे कोई किसी चीज को अगर सपोर्ट करता है तो उसका साथ देता है, और नहीं करता है, अगर रोक लेता है मतलब नहीं सपोर्ट करता है, उसके विरुद्ध खड़ा होता है तो उसको ब्लॉक कर देता है। तो यहाँ पे इसका एंटोनिम सपोर्ट हो सकता है। तो ऑकुलेट मीन्स रोक देना। अकुलेट को अकल लोड पढ़ सकते हैं। अकल पर ज्यादा लोड डालोगे तो आपकी प्रगति रुक जाएगी। इसका एक सेंटेंस देखते हैं। Although I do not want you inside my office, मैं तुम्हें अपने ऑफिस के अंदर नहीं देखना चाहता हूं। I will not oculate, फिर भी, although फिर भी, I will not oculate your entry by locking the door while I am away. फिर भी मैं तुम्हारी एंट्री को रोकूंगा नहीं डोर को बंद करके जब मैं ऑफिस से बाहर हूं। तो ऑकुलेट मीन्स किसी चीज को रोक देना। अकल लोड, अकल पर ज्यादा लोड डालोगे तो आपकी प्रगति रुक जाएगी। Blow hard, blow hard means सेखीबाज। जो लोग मतलब अपने बारे में बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा बताते हैं उनको क्या कहते हैं? सेखीबाज। अब बोस्टफुल और पंपस पर्सन, ठीक, जो अपने बारे में बहुत ज्यादा उल्टा सीधा मतलब बहुत ज्यादा बढ़ा के बोलता है, वो रहता तो थोड़ा सा है लेकिन बताता है अपने बारे में बहुत ज्यादा। तो ब्लो हार्ड को आप तोड़ दीजिए बिल्लू हार्ड।
बिल्लू हार्ड। बिल्लू हार्ड होने के साथ सेखीबाज भी है। बिल्लू एक नाम है, एक पर्सन का नाम मान लीजिए। हार्ड मीन्स टफ मतलब कठोर, तो बिल्लू हार्ड होने के साथ सेखीबाज भी है। तो blow hard means a boastful और पॉम्पस पर्सन। इसका सिनोनिम्स होगा ब्रैगरेट, विंडबैग, बोस्टर। देखिए विंड बैग, विंड बैग को आप कैसे समझिए, किसी चीज में हवा को कैद कर लेते हैं। जैसे कोई बोला कि मैं इस बैग में हवा को कैद करके ले आता हूं, तो बैग में तो पहले से ही हवा रहती है, कोई भी कैद कर सकता है, उसमें प्रॉफिट क्या हुई। तो आप विंड बैग अपने आप को बोल को जनाना चाहते हो कि मैं ऐसा कर सकता हूं, मतलब ये एक तरह से सेखीबाज हुआ। तो विंड बैग मीन्स सेखीबाज, ब्लो हार्ड मीन्स सेखीबाज, ब्रैगेट बोस्टर जो अपने बारे में बहुत सारे चीजें बढ़ा के बताता है। इसका एंटोनिम्स क्या होगा, मॉडेस्ट एंड डिसेंट पर्सन। इसका यूज देखते हैं, a blowhard who always had to act like she was better than anyone else. एक ब्लो हार्ड पर्सन मतलब ऐसे एक्ट करता है हर समय कि वह जो है वह जो है उससे बेटर है हमेशा। प्रीसेज, प्रीसेज देख मीन्स क्या देखिए, प्रीसेज, सेज से पहले प्री मतलब सेज से पहले कोई चीज पहले बताना। इसको आप पूरे पैसेज कह सकते हैं, पूरे पैसेज हम पहले बता देंगे। कोई एग्जाम देने जा रहा है उसको आप बोल दे प्री सेज, मतलब पूरे पैसेज, हम आपको जो पैसेज आया वो पूरा पैसेज पहले बता देंगे। तो प्री सेज मीन्स क्या होता है, पहले बताना या पूरा पैसेज। सेज से पूरा पैसेज आप देख सकते हैं, या सेज जो शादी का मंडप सेज लगी होती है उससे पहले पहुंच जाना, उस पर पहले पहुंच जाना प्री। तो प्री सेज मीन्स कोई चीज पहले बताना या कहीं पहले पहुंच जाना। An institution or feeling of what is going to happen in the future. Future की कोई भी चीज हो जो आपको एक इंस्टीट्यूशन दे या आपको पहले उस चीज के बारे में पता चल जाए। जैसे आप लोग को कभी-कभी लग जाता होगा कि आगे ये होने वाला है, हो सकता है, और अगर वो सही हो जाता तो वो प्रीसेज कहलाता है। An institution और feeling of what is going to happen in the future. इसका सिनोनिम्स देखते हैं, प्रेडिक्शन करना, इंडिकेशन या फोर टोकन। फोर टोकन बहुत अच्छा वर्ड है, इसको याद कर लीजिएगा, फोर टोकन। प्रेडिक्शन तो आप सभी लोग को पता होगा, इंडिकेशन भी पता होगा। फोर टोकन मतलब किसी चीज के बारे में पहले फीलिंग आ जाना। एंटोनिम्स होगा इसका इग्नोरेंस या हिंड साइट, इग्नोरेंस या हिंड साइट।
यूज देखते हैं, dark cloud normally presage a storm, मतलब जो काले बादल होते हैं वो नॉर्मली एक तूफान के आने के बारे में बताते हैं, पहले ही बताते हैं। डार्क क्लाउड को कोई भी देख के समझ जाएगा कि एक तूफान आने वाली है। तो डार्क क्लाउड को देखते एक इंस्टीट्यूशन होता है, एक प्रेडिक्शन लोग करते हैं, एक इंडिकेशन मिलता है कि तूफान आने वाला है। तो प्रीसेज मीन्स क्या होगा आपका, पहले बताना, पूरे पैसेज को हम आपको एग्जाम से पहले बता देंगे, या प्रीसेज। नेक्स्ट देखते हैं withstand. Withstand means क्या होता है, देखिए विथ स्टैंड मतलब स्टैंड, स्टैंड एक स्टैंड हो गया, उसके साथ खड़े रहना। आप किसी स्टैंड के साथ खड़े हैं तो ये एक स्टैंड है जो बोल भी नहीं सकता है, कुछ भी नहीं कर सकता, सुन भी नहीं सकता, आपसे बात भी नहीं कर सकता, तो आप इसके साथ खड़े हैं तो मतलब आप इसको सहन कर रहे हैं, एक तरह से आप एक स्टैंड को झेल रहे हैं। जैसे बस स्टैंड है, बस स्टैंड पे आप बहुत देर से खड़े हैं, कोई बस नहीं आ रही, तो आप उस चीज़ को सहन कर रहे हैं। तो विथ स्टैंड मीन्स क्या होता है, सहन करना, मतलब किसी चीज को झेलना। तो इसका की क्या होगा, विथ प्लस स्टैंड, साथ खड़े रहना, साथ खड़े रहना मतलब उस चीज को झेलना। साथ में खड़े होकर हम समस्याओं को सहन करेंगे। अगर इसको पॉजिटिव अर्थ में ले तो क्या हो जाएगा, साथ में खड़े होकर हम समस्याओं को हम समस्याओं को सहन करेंगे। रिमेन अनडैमेज और अनअफेक्टेड बाई, सॉरी आप इसको पॉज करके वीडियो को ये लिख लीजिएगा, मैं इसको मिटा दे रहा हूँ। रिमेन अनडैमेज और अनअफेक्टेड बाई, इसका सिनोनिम देखते हैं, इंड्योर, बियर, रेजिस्ट। इन तीनों का मतलब क्या होता है, सहना। इंड्योर, बियर, बियर मीन्स भी सहना होता है। आपको एक बात पता है, देखिए यहाँ पे बियर मीन्स सहना भी होता है और इसका थर्ड फॉर्म होता है बॉर्न, जो हम लोग पैदा करने के लिए यूज करते हैं। क्या बॉर्न मीन्स पैदा होना। तो बियर, देखिए बियर का मतलब मैं आपको समझा देता हूँ। बियर मीन्स दो चीज होता है, एक होता है सहन करना और इसका ठीक दूसरा मीनिंग होता है जन्म देना। जो हम लोग बॉर्न यूज करते हैं इसका थर्ड फॉर्म है, इसका सेकंड फॉर्म है बोर एंड थर्ड फॉर्म है बॉर्न। और बियर का जो सेकंड फॉर्म है वो है बोर, सेम स्पेलिंग है, लेकिन थर्ड फॉर्म इसका भी पढ़ते तो हम बॉर्न नहीं है, लेकिन स्पेलिंग चेंज है, बी ओ आर एन ई। तो आप ये डिफरेंस याद रखिएगा, बियर मीन्स सहन करना, बियर मीन्स जन्म देना भी होता है। लेकिन जो हम बियर यूज करते हैं बॉर्न, वो पैसिव वॉइस में यूज करते हैं वी थ्री फॉर्म में, और जो यहाँ पे बियर इसका थर्ड फॉर्म जो होगा वो बॉर्न होगा वो भी, लेकिन स्पेलिंग में चेंज हो जाएगा।
ठीक है। और रेजिस्ट मीन्स भी सहन करना। इसका एंटोनिम देखते हैं, रिफ्यूज करना, रिजेक्ट कर देना, डोज, डोज बहुत अच्छा वर्ड है। और यूज देखते हैं, we can withstand winds of more than hundred mile per hours. हम जो है हंड्रेड मील पर आवर से ज़्यादा विंड्स की स्पीड को सहन कर सकते हैं, बर्दाश्त कर सकते हैं। फॉरसेक, फॉरसेक मीन्स त्यागना, तो इसको तोड़ लीजिए तो क्या बनेगा, फॉरस केक, फॉरस केक मतलब फॉरेस्ट का केक खाना उसने त्याग दिया। फॉरेस्ट केक, फॉरेस्ट का केक खाना उसने त्याग दिया, फॉरेस्ट का केक खाना उसने त्याग दिया, उसने त्याग दिया मीन्स छोड़ देना। फारस, फारस का केक खाना उसने त्याग दिया मतलब छोड़ देना। इसका सिनोनिम्स क्या होगा, फार्गो, अबेंडन, एब्डिकेट। देखिए अबेंडन और एब्डिकेट दोनों मीन्स त्याग देना होता है, लेकिन दोनों का अर्थ अलग अलग यूज होता है, तो इसको आप ध्यान रखिएगा। फार्गो, अबेंडन, एब्डिकेट। एंटोनिम क्या होगा, अलाउ, किसी चीज को अलाउ करना है, किसी चीज को अप्रूव कर देना, and revert. Usage, Jenny has decided to forsake her participation in basketball until she improves her grades. मतलब जेनी ने डिसाइड किया कि वो जो है बास्केटबॉल में पार्टिसिपेशन करना त्याग देगी या नहीं करेगी या छोड़ देगी, क्योंकि पहले वो अपना ग्रेड्स इंप्रूव करेगी, मतलब बास्केटबॉल और अच्छे से खेलना सीखेगी। तो फॉरसेक मीन्स क्या होता है, छोड़ देना। इसके सिनोनिम है forgo, abandon, abdicate. Repel, repel means पीछे हटना, मतलब पीछे हट जाना। तो आप बस ये तो बहुत सिंपल है, रीपल, री और इसको पढ़िए पल, मतलब दोबारा मौका मिलते उसने उसको पल भर में ही पीछे हटा दिया। रीपल या रिवर्स, रीपल पीछे आना, पीछे हटाना, तो यहाँ पे क्या होगा, पीछे हटाना। ड्राइव और फोर्स, अन अटैक और अटैकर, बैक और अवे, मतलब किसी चीज को ड्राइव मतलब फोर्स द्वारा या किसी भी तरह अटैक करके या अटैकर के द्वारा पीछे हटा देना, रिपील कर देना। सिनोनिम होगा repulse, confront, parry. Repulse, confront, parry. और इसका एंटोनिम्स होगा एग्री, असिस्ट और एक्सेप्ट करना, मतलब किसी चीज को निगलेक्ट कर देना तो भी तो पीछे हटा देना होगा, क्योंकि मैं आपको निगलेक्ट कर रहा हूं, आप वापस जाइए, और एक्सेप्ट कर लेना तो इसका एंटोनिम हो जाएगा। तो रिपील का एंटोनिम जो है एक्सेप्ट भी होगा। Usage, since the umbrella has a large hole it does not repel water very well. मतलब छाता के अंदर बहुत बड़ा छेद है, इसलिए जो है ये वाटर को पीछे नहीं हटा सकता अच्छी तरीके से या रोक नहीं सकता। रिपील मीन्स रोकना भी होगा, तो रोक नहीं सकता अच्छी तरीके से। जेटिसन, जेटिसन मीन्स फेंक देना।
बाहर फेंक देना। जेटसन, इसको तोड़ लीजिए किसमें, जेटसन। तो इसको एक लाइन में याद कीजिए, जेट प्लेन से उसने अपने सन को बाहर फेंक दिया। बहुत निगेटिव वर्ड है। जेट प्लेन से उसने अपने सन को बाहर फेंक दिया। टू एलिमिनेट समथिंग, किसी चीज को एलिमिनेट कर देना, किसी चीज को हटा देना, तो जेटिसन मीन्स बाहर फेंक देना। तो इसको तोड़ेंगे, इसका की है जेटसन, इसका सेंटेंस बनाइए, जेट प्लेन से उसने अपने सन को बाहर फेंक दिया। किससे, जेट प्लेन, इस की होगा जेटसन और सेंटेंस क्या बनेगा, जेट प्लेन से उसने अपने सन को बाहर फेंक दिया। सिनोनिम्स देखते हैं, इजेक्ट, एक्सपेल, एब्डिकेट। देखिए एब्डिकेट का यूज अभी हमने इससे पहले भी देखा था फॉरसेक में, फॉरसेक में भी एब्डिकेट हुआ था, वहां पे भी त्यागना आया था, त्यागना था। फॉरसेक मतलब एब्डिकेट मीन्स त्यागना, यहाँ पे भी एब्डिकेट सिनोनिम का यूज हो गया। तो हम ये कह सकते हैं जेटसन का सिनोनिम फॉरसेक भी होगा, ठीक है। एब्डिकेट मीन्स त्यागना और जेटसन मीन्स बाहर फेंक देना, मतलब किसी को त्याग देना, किसी को छोड़ देना, अपनी जगह से फेंक देना। तो इसका सेंटेंस में कैसे यूज होगा वो डिपेंड करता है उसका सिनोनिम और एंटोनिम बताने के लिए। तो जेटसन का की क्या बताया था मैंने, जेट प्लेन से उसने अपने सन को बाहर फेंक दिया। एंटोनिम क्या होगा, असर्ट, मेंटेन, रिटेन। यूजेस देखते हैं, keep the good memory in your heart and jettison the bad ones. समझ में आपको, keep the good memories in your heart मतलब अच्छी मेमोरी आप अपने दिल में रखो, अपने पास रखो, and jettison the bad memory, और बैड मेमोरी को बाहर फेंक दो। अब आप यहाँ पे कहेंगे and abdicate the bad ones, तो ये सही लाइन नहीं होगा, क्योंकि एब्डिकेट मीन्स भी त्यागना होता है, लेकिन वो मेमोरी से रिलेटेड या अपने अंदर से रिलेटेड नहीं होता है। जब आप किसी को पर्टिकुलर दो लोग हैं, इसमें से किसी एक को छोड़ते हैं या त्यागते हैं, तो वहां पे हम एब्डिकेट का यूज करते हैं। And jettison the bad ones. Scowl, scowl means क्या होगा, गुस्से से देखना। स्काउल को अगर इसका तोड़ेंगे की में तो क्या, इस आउल, इस आउल, आउल मीन्स उल्लू। उल्लू को आप लोगों ने देखा होगा तो आप ये कभी नहीं भूलेगा जो लोग उल्लू को देखे होंगे। सुबह सुबह अगर आप उल्लू को देखें या कोई भी उल्लू का पेपर आ, मतलब फोटो देख लें, पिक्चर देख लें किसी भी उल्लू का, तो आपको उनकी आंख कैसे लगती है, बड़ी बड़ी, जैसे वो गुस्से से देख रहे हैं। स्काउल, तो स्काउल मीन्स गुस्से से देखना। इसका आउल हमारी तरफ गुस्से से देख रहा है। आप कभी भी उल्लू देखेंगे तो ऐसा लगेगा वो गुस्से से देख रहा है, क्योंकि उसका आंखें जो है बहुत बड़ी बड़ी होती हैं। तो स्काउल मीन्स इसका आउल हमारी तरफ गुस्से से देख रहा है। क्या सेंटेंस बनेगा, इसका आउल, आप लोग लिख लीजिए कहीं, इसका आउल हमारी तरफ गुस्से से देख रहा है।
A frown of anger or displeasure, a frown of anger और डिस्प्लेजर, तो स्कॉल मीन्स गुस्से से देखना। यूज क्या करेंगे? A frown of anger और डिस्प्लेजर। सिनोनिम क्या होगा? ग्रीमेस, फ्रॉन, डर्टी लुक, गंदा मतलब लुक भी होता है स्कॉल का यूज। एवल आई, एवल आई भी देख लीजिए, एवल आई जब भी दिखेगी आपको डरावनी लगेगी, मतलब कोई चीज से डरना, ऐसा लगे कोई चीज गुस्से से देख रहा है। एंटोनिम्स ग्रीन, स्माइल, स्माइल करना एंड रिटेन। यूज देखते हैं। The teacher's scowl was warning to the misbehaving student. Teacher का गुस्से से देखना एक वार्निंग है उन लोगों के लिए जो मिसबिहेव स्टूडेंट हैं। ठीक है। डिसोल्यूशन, डिसोल्यूशन में तोड़ना या क्षय, तोड़ना या क्षय। इसका की क्या होगा? दिस सॉल्यूशन, इसको आप सेम पढ़ सकते हैं, दिस सॉल्यूशन। सेंटेंस बनाइए, दिस सॉल्यूशन से ही हम उन्हें तोड़ सकते हैं। मतलब किसी से अगर बहुत ज़्यादा गहरी दोस्ती तो उनके लिए कुछ सॉल्यूशन निकालना है तो आप कह सकते हैं कि दिस सॉल्यूशन से ही हम उन्हें तोड़ सकते हैं। या कोई टफ सवाल है उसका सॉल्यूशन आपको नहीं मिल रहा है, कुछ ने बताया कि देखो इस सॉल्यूशन से ही आप इस सवाल को सॉल्व कर सकती हो, तो जब सवाल को सॉल्व करेंगे तो आप क्या करेंगे, उसको ब्रेक करेंगी। तो आप एक सेंटेंस बना लीजिए, आप सेंटेंस कॉपी पे लिखते जाइए कि दिस सॉल्यूशन से ही हम उन्हें क्या कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं, दिस सॉल्यूशन। इसका सिनोनिम्स क्या होगा? सेपरेशन, रैप्चर। सेपरेशन मीन्स अलग होना, आपको पता होगा, ये अच्छा वर्ड है रिप्च्योर, इसको याद कर लीजिए। कनेक्शन एंड स्टार्ट, कनेक्शन मतलब दो चीज के बीच में जब कनेक्शन होता है तो वो आपस में जुड़ जाते हैं, आपको लाइन से पता होगा, लाइट देखिए, लाइट में लोग कहते हैं कनेक्शन कर दीजिए, मतलब वो बॉन्डिंग हो जाती है। स्टार्ट में शुरुआत करना। The dissolution of their marriage मतलब उनके शादी का टूटना, the dissolution of their marriage. और शेयर जरूर कीजिएगा, खास करके कमेंट से, आप आपके कमेंट से हमें बहुत अंदर से अच्छा लगता है, जिससे हम और इम्प्रूवमेंट लाते हैं अपने वीडियो में। तो लाइक और कमेंट तो जरूर कीजिएगा। Thank you friends.